नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 26 मई शुक्रवार दोपहर सवा एक बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। इस न्यूज बुलेटिन के प्रायोजक हैं Vini Vini cake and more. सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। नए संसद भवन इनॉग्रेशन पर पिछहत्तर रुपए का सिक्का होगा लॉन्च। राहुल गांधी के पासपोर्ट मामले में दिल्ली कोर्ट में सुनवाई। आज कांग्रेस की अहम बैठक में होगा गहलोत पायलट के बीच सुलह का प्रयास। सीएम मान ने किया नीति आयोग की मीटिंग का बायकॉट और दिल्ली में देर रात मौसम हुआ खराब, 11 फ्लाइट्स डाइवर्ट। और अब खबरें विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और लोकसभा स्पीकर ओम बिरला रविवार 28 मई को नए संसद की बिल्डिंग का इनॉग्रेशन करेंगे। इस मौके पर पिछहत्तर रुपए का सिक्का और एक स्टैंप लॉन्च किया जाएगा। वित्त मंत्रालय ने गुरुवार को सिक्के की ढलाई को लेकर नोटिफिकेशन जारी किया है। उन्होंने बताया कि सिक्के को भारत सरकार की कोलकाता टकसाल में ढाला जा रहा है। हालांकि संसद की नई बिल्डिंग के इनॉग्रेशन प्रोसेस को लेकर अभी ज़्यादा जानकारी पब्लिक डोमेन में नहीं आई है, लेकिन नई बिल्डिंग का इनॉग्रेशन दो फेज में होने की संभावना है। राहुल गांधी को नया पासपोर्ट देने से जुड़ी याचिका पर दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट में दूसरे दिन की सुनवाई चल रही है। राहुल के वकील चीमा ने कोर्ट से कहा है कि उनके बेल ऑर्डर में यात्रा से पहले अदालत को सूचना देने जैसी कोई शर्त नहीं रखी गई है। इस मामले में आज दोपहर एक बजे तक आदेश आएगा। कोर्ट ने राहुल के पासपोर्ट का विरोध कर रहे सुब्रमण्यम स्वामी से भी पूछा कि क्या उन्हें इस तर्क पर कुछ कहना है कि गंभीर अपराधों में 10 साल के लिए पासपोर्ट दिया गया है। इस पर स्वामी ने कहा, अगर अतीत में कुछ गलत हुआ है तो इसे मिसाल नहीं कहा जा सकता है। कर्नाटक चुनाव के बाद कांग्रेस पार्टी अब राजस्थान पर अपना फोकस करने जा रही है। इसी क्रम में पार्टी ने शुक्रवार शाम को नई दिल्ली में एक अहम बैठक बुलाई है। इस बैठक में कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, राहुल गांधी, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा, प्रदेश प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा और सचिन पायलट भी शामिल होंगे। माना जा रहा है कि इस बैठक में गहलोत और पायलट के बीच चल सुलह का प्रयास किया जाएगा। दोनों नेताओं में विवाद के चलते कार्यकर्ताओं में असमंजस की स्थिति बनी हुई है। पंजाब के सीएम भगवंत मान ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में 27 मई को दिल्ली में होने वाली नीति आयोग की मीटिंग का बायकॉट किया है। मान ने कहा कि केंद्र सरकार पंजाब की नई जन कल्याणकारी योजनाओं में अड़ंगा डाल रही है। आरडीएफ की रकम हो या फिर फसली कीमत घटाना, पंजाब को लगातार नुकसान पहुंचाया जा रहा है। इस मीटिंग में जाकर फोटो नहीं खिंचवानी है। सीएम भगवंत मान के अलावा आपके संयोजक एवं दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल भी नीति आयोग की इस मीटिंग का हिस्सा नहीं बनेंगे। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के चलते देर रात दिल्ली का मौसम काफ़ी खराब हो गया। देर रात तेज हवाओं के चलते दिल्ली एयरपोर्ट पर लैंड होने वाली 11 फ्लाइट्स को डाइवर्ट कर दिया गया, जिसके बाद इन फ्लाइट्स की अन्य शहरों में इमरजेंसी लैंडिंग करवानी पड़ी। तकरीबन रात दो बजे के बाद मौसम साफ हुआ और ये फ्लाइट दोबारा दिल्ली के लिए रवाना हुई। दिल्ली के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर नौ डोमेस्टिक और दो इंटरनेशनल फ्लाइट्स को डाइवर्ट करना पड़ा, जिनमें अमृतसर के चार, जयपुर में तीन फ्लाइट्स के अलावा ग्वालियर, इंदौर, चेन्नई, अहमदाबाद एयरपोर्ट पर भी फ्लाइट्स को लैंड करवाना पड़ा।
उदयपुर में कानपुर खेड़ा में राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन की जमीन पर बनाए गए रिजॉर्ट को यूआईटी के तहसील कोर्ट ने अवैध माना है। तहसीलदार बिमलेंद्र सिंह ने आदेश दिया है कि अतिक्रमित तीन दिन में अपने स्तर पर अतिक्रमण को हटा लें, नहीं तो इसके बाद यूआईटी अतिक्रमण को ढहाने या सीज करने की कार्रवाई करेगा। उन्होंने रिजॉर्ट में बने कमरों, किचन हॉल और स्विमिंग पूल और व्यवसायिक गतिविधियों का अवैध बताया। कोर्ट ने इस आदेश को अंतिम नोटिस भी मानने को कहा है। इससे पहले तहसीलदार की कोर्ट ने अतिक्रमी सीए भरत लोहार को उनके पक्ष रखने के चार मौके दिए थे, लेकिन उन्होंने एक भी पेशी में पुख्ता दस्तावेज पेश नहीं किए। अब उद्योगों में चिमनी नए मापदंड के अनुसार लगानी होगी। इसको लेकर केंद्र सरकार ने गजट नोटिफिकेशन जारी किया है। वहीं राजस्थान के प्रदूषण नियंत्रण मंडल की ओर से आदेश भी जारी कर दिया गया है। नए मापदंड के अनुसार प्रदूषक तत्वों और गैस के उत्पादन की मात्रा में कमी की गई है। इस, इसके लिए अब इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर आधारित चिमनियां लगानी होंगी। पहले चिमनियां साइक्लोन तकनीक आधारित होती थी। पहले से स्थापित चिमनियों के प्रदूषक तत्वों के निकलने की मात्रा अलग थी। जहां एक चिमनी लगी है वहां 800 सौ एम जी एन एम थ्री और जहां एक साथ दो चिमनी लगी है वहां 600 सौ एम जी एन एम तक प्रदूषक तत्व निकलने की सीमा तय की थी। अब इसे घटाकर चिमनियों को फ्यूल आधारित कर दिया गया है। इस आदेश का भीलवाड़ा की औद्योगिक इकाइयों पर भी असर पड़ेगा।
तमिलनाडु में आयकर विभाग ने शुक्रवार को राज्य के बिजली मंत्री वी सेंथिल बालाजी से जुड़ी लगभग 40 जगहों पर छापा मारा। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक मंत्री सेंथिल से संबंध रखने वाले सरकारी ठेकेदारों के घरों और ऑफिस पर छापा मारा गया है। फिलहाल चेन्नई, करूर और अन्य जगहों पर छापेमारी की जा रही है। ट्रिपल तलाक के खिलाफ कानून लाने के बाद अब सरकार तलाक के अन्य तरीकों के गलत इस्तेमाल पर नकेल कसने की तैयारी कर चुकी है। ट्रिपल तलाक असंवैधानिक है, फिर भी इससे मिलते जुलते कुछ तरीके जैसे कि तलाक ए हसन, तलाक ए अहसल और तलाक ए बाइन के मामले सुनने को मिल रहे हैं। इसे देखते हुए केंद्र सरकार एक लीगल फ्रेमवर्क तैयार कर रही है। ये मामला सुप्रीम कोर्ट भी पहुंच चुका है। अब केंद्र सरकार को जवाब दायर करना है। दिल्ली में गुरुवार शाम तेज ठंडी हवाओं और चमकती बिजली के बीच हुई बारिश ने मौसम का मिजाज बदल दिया। इसकी वजह से दिल्ली के तापमान में 8 डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट दर्ज की गई है। सुबह से ही कई इलाकों में काले घने बादल छाए हुए थे। वहीं गुरुवार से शुरू हुए नौतपा के पहले दिन गर्मी के तेवर ठंडे रहे। बुधवार के मुकाबले गुरुवार को पारा दो दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस लुढ़क कर अड़तीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस पर आ गया। तेईस साल में ये छठा मौका है जब नौतपा के पहले दिन तापमान 40 डिग्री से कम रहा। 17 साल बाद नौतपा के पहले दिन का ये सबसे कम तापमान है। जयपुर में तूफान के बाद आई बारिश से तापमान लुढ़क गया। भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो कोटा की टीम ने ट्रैप की कार्यवाही की है। टीम ने बीस हजार की रिश्वत लेते दिल्ली की घूसखोर महिला एएसआई को ट्रैप किया है। एएसआई रिश्वत लेने के लिए दिल्ली से चलकर कोटा में परिवादी के घर पहुंच गई। पैसा लेकर वापस दिल्ली लौटते समय एसीबी ने पकड़ा। सहायक उप निरीक्षक रेखा सिंह दिल्ली के मानसरोवर पार्क शाहदरा में पोस्टेड है। मूल रूप से मेरठ यूपी की रहने वाली है। एएसआई ने एफआईआर से नाम हटाने और केस को कमजोर करने के एवज में परिवादी से पचास हजार रुपए की रिश्वत की मांग की थी।
राजस्थान लोक सेवा आयोग की ओर से आयोजित वरिष्ठ शिक्षक भर्ती के पेपर लीक मामले में अप्रवर्तन निदेशालय की एंट्री हो गई है। पेपर लीक के आरोप में उदयपुर सेंट्रल जेल में बंद आरपीएससी सदस्य बाबूलाल कटारा, मास्टरमाइंड शेर सिंह मीणा और भूपेंद्र सारण से ईडी पिछले सप्ताह ही पूछताछ कर चुकी है। इनके अलावा इसी केस में आरोपी राजीव उपाध्याय, रामगोपाल मीणा, सुरेश बिश्नोई, घिमना राम खिलेड़ी, अनिता मीणा, बाबूलाल के ही पुत्र दीपेश कटारा, गोपाल सिंह, गौतम कटारा और विजय डामोर के बयान भी ईडी ने दर्ज किए हैं। सूत्रों के अनुसार ईडी को आरोपियों के बयानों के विश्लेषण से पेपर लीक के मामले में मनी लॉन्ड्रिंग की पुष्टि हुई है। जांच बढ़ने पर अन्य लोगों से भी पूछताछ संभव है। कर्नाटक में कल 27 मई को 24 विधायक मंत्री पद की शपथ लेंगे। इससे पहले आज मुख्यमंत्री सिद्धरमैया कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी से मुलाकात करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक CM Siddaramaiah, deputy CM DK और पार्टी नेतृत्व की बैठक में मंत्रियों के नामों को अंतिम रूप दे दिया गया है। 20 मई को सिद्धरमैया ने कर्नाटक के मुख्यमंत्री और डीके शिवकुमार ने डिप्टी सीएम के रूप में शपथ ली थी। इस दौरान कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के बेटे प्रियांक खड़गे सहित अन्य विधायकों ने भी मंत्री पद की शपथ ली थी। कर्नाटक में doctor G Parameshwar, K H Muniyappa, K J George और एम बी पाटिल को कैबिनेट मंत्री बनाया गया है। जयपुर में गुरुवार देर रात तूफानी बारिश का दौर शुरू हुआ। तेज हवाओं के साथ झमाझम बारिश होने लगी। शाम होते ही मौसम बदला और गरज चमक के साथ पानी गिरने लगा। उधर शाम को जैसलमेर में बारिश के साथ ओले भी गिरे, तेज आंधी भी चली। राजस्थान के अधिकांश इलाकों में हुई बारिश से मौसम ठंडा हो गया। इधर इस बारिश ने 10 साल का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया। 10 साल में दूसरी बार ऐसा हुआ है जब मई में पारा बयालीस डिग्री के ऊपर नहीं गया है। भारी बारिश के चलते जयपुर शहर में दर्जनों जगह पेड़ गिरे हैं और जैसलमेर से ओले गिरने की खबरें भी आई हैं। राजस्थान में सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे युवाओं का लंबा इंतजार खत्म हो गया है। हेल्थ डिपार्टमेंट में लैब टेक्नीशियन के पदों पर भर्तियां निकली है। इसके तहत प्रदेश भर में कुल 2007 पदों पर भर्ती की जाएगी। भर्ती प्रक्रिया में शामिल होने के लिए 18 से 40 साल तक की उम्र के उम्मीदवार हेल्थ डिपार्टमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर 30 जून तक ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। चयनित उम्मीदवार को हर महीने पे मैट्रिक्स लेवल आठ के आधार पर बत्तीस हज़ार तीन सौ रुपये सैलरी दी जाएगी। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।